हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo X hundred Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन के storage को आप खाली कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अब अगर आपको अपने मोबाइल फ़ोन का storage Khali करना है तो सबसे पहले तो मोबाइल फ़ोन की ना गैलरी को ओपन करना है। फ़ोन की गैलरी के अंदर आपकी जितनी भी फालतू की फोटो वीडियो आपने रख रखी है, सारी की सारी फालतू की फोटो वीडियो आपको परमानेंट डिलीट करनी है, जिससे आपके फ़ोन का storage खाली हो जाता है। ठीक है, अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फ़ोन में जितने भी ऐप्स हैं इन सभी ऐप्स को रीसेट करना है। कैसे? देखिए, आप अपने मोबाइल फ़ोन का कोई सा भी ऐप उंगली से दबा के रखिए तो आपका ये छोटा पेज ओपन होता है। इसमें आपको ऐप इन्फो पे टैप करना है। इसके अंदर आपको जो है ना, ये मैं आपको दोबारा से दबा के दिखा देता हूँ। ये जो आपका छोटा पेज ओपन होता है, इसमें आपको ऐप इन्फो पे टैप करना है तो आपका ये वाला पेज आएगा ऐप इन्फो का। इसमें आपको नीचे storage एंड कैच पे टैप करना है। इसके अंदर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं। पहले तो क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, इसके बाद क्लियर storage पे टैप करना है। आपका ये पेज आता है डिलीट ऐप डेटा का, इसे डिलीट पे टैप करना है। आपका नीचे यूजर डेटा और कैच, इन दोनों के सामने वाला डेटा ही आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से मोबाइल फोन के सभी ऐप्स को रीसेट करना है। ठीक है, अगला काम ये करना है, आप अपने मोबाइल फोन में जितने भी फालतू के ऐप्स हैं, यानी कि जिन ऐप्स को आप इस्तेमाल नहीं करते हैं उन सभी फालतू के ऐप्स को अनइंस्टॉल करना है। इससे आपके फ़ोन का storage खाली हो जाता है। अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फोन में काफ़ी सारे ऐसे ऐप्स होते हैं जिनके अंदर आपको बैकअप सेटिंग मिलेगी। तो जिस जिस ऐप के अंदर आपको बैकअप सेटिंग मिल जाती है उन सभी ऐप्स में से बैकअप सेटिंग को बंद करना है। यहाँ पर मैं आपको समझाने के लिए एग्जाम्पल के लिए मैं अपने फोन की गैलरी को ओपन करता हूँ। गैलरी में देखिए राइट साइड की टॉप पर ये प्रोफाइल पिक्चर है, इसे आपको टैप करना है। आपका ये पेज आता है, इसमें देखिए बैकअप की सेटिंग है, तो ये बैकअप इसे ऑफ लिखा हुआ है क्योंकि मैंने इस ऐप की बैकअप सेटिंग को यहाँ पे पहले से बंद कर रखा है। अगर आपकी बैकअप सेटिंग यहाँ पे चालू रहती है ना, तो इसके ठीक नीचे यहाँ पे ऑफ का बटन होगा, ऑफ पे टैप करके इस बैकअप सेटिंग को बंद कर देना है। इसी तरीके से आपको और भी जिस जिस ऐप के अंदर आपको बैकअप सेटिंग मिल जाती है उन सभी ऐप्स में से बैकअप सेटिंग को बंद कर देना है। यहाँ पर ये तो हो गया आपके ऐप्स की बैकअप सेटिंग की बात। अब आपको अपने मोबाइल फोन की बैकअप सेटिंग को बंद करना है। इसके लिए आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च आइकन पे आपको टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में बैकअप आप बैकअप लिखना है, जैसे बैकअप लिखा हुआ है। ठीक है, आपको नीचे की साइड बैकअप एंड रिस्टोर का ऑप्शन होगा, इसे टैप करना है। आपको इस वाले पेज में ये नीचे की साइड ऑटोमेटिक रिस्टोर के सामने वाला बटन आपको बंद करना है, जैसे मैंने बंद करके रखा हुआ है। ठीक है, तो दोस्तों देखिए यहाँ पर मैं ऐप्स की और मोबाइल फोन की बैकअप सेटिंग को इसलिए बंद करवा रहा हूँ क्योंकि अगर ये बैकअप सेटिंग चालू रहती है ना तो इससे हमारे फोन का इंटरनल storage जल्दी जल्दी फुल हो जाता है। तो इसलिए आपको इन बैकअप सेटिंग को बंद रखना है, जिससे आपके फोन का storage खाली रहेगा। ठीक है, अब देखिए अगला काम आपको करना है क्या, मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको मोबाइल फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज बिल्कुल नहीं करना है। ठीक है, फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च आइकन पर टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, जैसे रीसेट लिखा हुआ है। ठीक है, आपको नीचे की साइड ये रीसेट ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। आपका फोन आपको डायरेक्टली सेटिंग में लेकर आ जाएगा। रीसेट ऑप्शन की सेटिंग आपको टैप करनी है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे erase all data factory reset का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन का storage खाली हो जाएगा। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करना है, इससे आपके फोन का storage खाली हो जाएगा। ठीक है।